तो हेलो, कैसे हो आप लोग? तो swallowed star के nextinnovel के एपिसोड नंबर 90 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि एक स्टार ट्रेवल लेवल का बंदा लू फैंग के घर आया हुआ था और वो आके लू हुआ को धमकी दे रहा था। तो अब लू हुआ हंसते हुए कहता है कि चलो मैं तुम्हें किसी से मिलवाता हूँ, और वो नंबर थ्री को बुलाता है जो कोई और नहीं उन्हीं रोबोट्स में से एक होता है, जिसे देखकर वी नुआ शौक हो जाता है और वो कहता है कि इसे मेरे भाई ने छोड़ा था ताकि ये मेरे फैमिली को प्रोटेक्ट कर सके। और वो कहता है कि मुझे किसी की ज़रूरत नहीं मेरे फैमिली को प्रोटेक्ट करने की, और मैं जानता हूँ कि, कि कई लोगों को खुजली मची है, लेकिन हमारा उनसे मिलने का कोई इरादा नहीं है। और लू हुआ हंसते हुए कहता है कि जब मेरा भाई यहाँ से गया था उसने यहाँ कहा था कि जिसने भी मेरे लू फैमिली को छूने की हिम्मत की वो मारा जाएगा। अब ये सुनकर वी नुआ के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं और लू हुआ कहता है कि मुझे एक और बात बतानी है कि इस रोबोट के सामने मेरा भाई भी कुछ नहीं कर पाया था, और ये बात में सच्चाई भी थी क्योंकि वो रोबोट इट्रियम मेटल का बना हुआ था और लू फैंग अगर अपने हाइब्रिड कॉपर एसेंस से भी उस पर अटैक करे तो उसे हर्ट नहीं कर सकता था। और अगर होंग और थंडर गॉड भी अभी जिंदा होते और वो भी इस रोबोट का मुकाबला करते तो वो भी इसे नहीं तोड़ सकते थे। अब लू हुआ खिड़की के सामने खड़ा होकर कहता है कि जब से मेरा भाई यहाँ से गया है लोग भूखे भेड़ियों की तरह मेरे पीछे पड़े हुए हैं और सबकी नज़र मेरे ब्रदर के छोड़े हुए सामान पे थी। और वो कहता है कि मेरे ब्रदर ने टोटल सिक्सटीन मोइन क्रिस्टल को छोड़ा है और अगर किसी ने हिम्मत लेने की तो मैं उसे उसे यूज करके अपना एक एग्जाम्पल सेट कर दूंगा कि लू हुआ के फैमिली से उलझने का क्या नतीजा होता है। अब फिर से सीन चेंज करके हमें स्पेस में दिखाया जाता है जहाँ पे पूरी तरह से शांति होती है और हमें एक एंशिएंट एग्जिस्टेंट को दिखाया जाता है। लेकिन तभी अचानक वहाँ पे एक वॉर्प बनता है और उसमें से एक सिल्वर ग्रे कलर का शिप निकलता है और वहाँ पे वो रिपोर्टिंग करता है अपने कैप्टन से कि हम लोग वहाँ से निकल चुके हैं। और वहाँ पे उसका कैप्टन भी हंसने लगता है और उनमें भी ह्यूमन जैसे ही लोग थे और वो लोग यूनिवर्सल लैंग्वेज को यूज कर रहे थे कम्युनिकेशन के लिए। और यहाँ पे वो अपने शिप को एक वार्म हॉल के जरिए यहाँ पे लेके आए हुए होते हैं और यहाँ पे वो किसी से भाग रहे होते हैं। और यहाँ पे कैप्टन के स्क्रीन में कुछ दिखता है और यहाँ पे वो लोग सबको जल्दी से लोकेशन ट्रेस करने को बोलता है क्योंकि ब्लैक ड्रैगन माउंटेन में किसी को इस वार्म हॉल के बारे में नहीं पता था।
इसलिए वो इसके बारे में अपने क्लाइंट को इन्फॉर्म करना चाहता था। लेकिन तभी उनका एक मेंबर जोर से चिल्लाता है और उसे मिल्की वे के वॉइड डिस्ट्रिक्ट की ओर इशारा करके बताता है कि मास्टर ये देखिए उधर क्या है। और यहाँ पे जब कैप्टन उसका देखता है तो वो शौक हो जाता है, क्योंकि इस वॉइड डिस्ट्रिक्ट में आने का किसी को कोई रास्ता नहीं पता था और वो लोग इससे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि बहुत पहले समय की ये बात है, ये डिस्ट्रिक्ट भी सिल्वर ब्लू एम्पायर कंट्रोल किया करती थी, लेकिन उसे किसी बहुत ही स्ट्रॉन्ग वॉरियर ने ले लिया था और उसे किसी डार्क यूनिवर्स में छिपा दिया था। इसी कारण इसमें जाने का किसी को कोई रास्ता नहीं पता था और यहाँ पे उन्होंने इसी रास्ते को ढूंढ लिया था। और फिर सीन चेंज करके हमें पैसिफिक ओशियन को दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फैंग ने उन थ्री टेक्निक्स को सीखने की कोशिश कर रहा था। और जब वो दहाड़ लगाता है तो उसकी दहाड़ से ही कई सारे बिस्ट फट के मर जाते हैं। और यहाँ पे बबाता लू फैंग के लिए ट्रेनिंग रूटीन तैयार कर लिया होता है, जिनमें सबसे पहले डेटी ऑफ वर्ल्ड को डाला होता है, जो कि नॉर्मल टेक्निक थी। फिर एब्सोल्यूट स्पेस थी, जो कि खुद की नेचुरल टैलेंट थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल टेक्निक में से एक थी। अब लू फैंग ने उन तीनों इनहेरिटेंस टेक्निक्स को सीख लिया होता है और फिर वो डेटी ऑफ द वर्ल्ड और फिर एब्सोल्यूट स्पेस के बारे में पढ़ता है, जहाँ पे ये गोल्डन हॉर्न बेस्ट उसे डायरेक्टली प्रैक्टिस कर सकता था, लेकिन कोई और बींग्स उसे नहीं कर सकता था। और ये टेक्निक भी तीन स्टेजेस में डिवाइड थी। सबसे पहले में आती है आर्क ऑफ फ्लाइट और फिर दूसरे में आती है एवर चेंजिंग और तीसरे में आती थी टेलीपोर्टेशन। और इन सबको सीखने के प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़रूरी थी और इस टेक्निक में स्पीड की ज़रूरत थी। और इस टेक्निक के हिसाब से अगर कोई यूनिवर्सल लेवल में पहुंचता है तो इसकी स्पीड 500 किलोमीटर पर सेकंड हो जाएगी और उसे एक बर्स्ट स्पीड मिल जाएगी। अब आप लोग बर्स्ट स्पीड को इस चीज़ से समझो कि गाड़ी की बर्स्ट स्पीड स्लो और फास्ट होती है और उसे हम इस तरह डिफाइन करते हैं कि एक गाड़ी समझ लो जो 100 किलोमीटर पहुंचने में 10 से 20 सेकंड लगा सकती है, जो कि नॉर्मल कार होती है। लेकिन वहीं पे एक सुपर बाइक को ले लो जो कि सिर्फ दो और तीन सेकेंड में ही हंड्रेड किलोमीटर पर आवर में पहुंच जाती है और यही होती है बर्स्ट स्पीड। और ये स्पीड बैटल में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, जिससे कि एक ही बार में वो कई दूर तक जा सके और इससे आपकी रिफ्लेक्स और स्पीड बहुत ज़्यादा तेज हो सकती है। और बबाता जब लू फैंग को टेलीपोर्टेशन टेक्निक को सुनाता है तो बबाता बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और कहता है कि टेलीपोर्टेशन इसे तो तुम्हारे टीचर्स दो की एक अंडाइन बीइंग है वो भी नहीं सीख पाए थे, तो लूफैंग भी निराश होते हुए कहता है कि फिर तो ये एब्सोल्यूट स्पेस को सीखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता है, यहाँ तक कि यूनमो प्लैनेट के मास्टर भी इसे सीख नहीं पाए थे। और वो इस टेक्निक के डिस्क्रिप्शन में देखता है, जहाँ पे अगर पहले लेवल को तुमने अपने मेहनत से कर लिया तो तुमने कर लिया और अपने मेहनत के बलबूते पे ही तुम इसे सीख पाओगे। और फिर सेकेंड स्टेज में उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट जो कि सेक्टर लॉर्ड में इंसानों से दस गुना ज़्यादा जीते हैं, वो भी इसे सीख नहीं पाते हैं। और थर्ड में आती है टेलीपोर्टेशन, जो कि बहुत बहुत ही डिफिकल्ट है, जिसे में हार्डवर्क, लक, ये सब चीज़ें चाहिए तभी जाके वो टेलीपोर्टेशन स्किल को सीख सकते हैं। और फिर बबाता कहता है कि तुम ये समझे नहीं कि ये कितनी कीमती है और ये बात सिर्फ बर्स्ट स्पीड की नहीं है, तुम अगर इसे सीखते हो तो तुम इससे लॉ ऑफ स्पेस को भी समझ सकते हो। और जिसने भी मेरे कल्टीवेशन रैंक वाली वीडियो को देखा है तो उसमें आपको मैंने बताया था कि लू फैंग आगे चल के लॉ ऑफ स्पेस को समझता है। और फिर बबाता आगे कहता है कि अगर तुम्हारे टीचर ने इस टेक्निक को सीखा होता तो आज शायद वो जिंदे होते हैं, और जिसके पास भी ये टेलीपोर्टेशन की टेक्निक होती है उसे मारना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। और बबाता बताता है कि ये टेक्निक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, अगर हम इसके रिक्वायरमेंट्स को पूरा नहीं करेंगे तो चाहे तुम कितनी हार्डवर्क क्यों ना कर लो, तुम इसे कभी भी नहीं सीख पाओगे। इसलिए सबसे पहले हमें इसके रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना होगा, तभी जाके हम इस टेक्निक को सीख पाएंगे। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि डेटी ऑफ वर्ल्ड भी थ्री स्टेजेस में डिवाइड होती हैं, जो कि होती है बिगनर, एडवांस और फिर अल्टीमेट टेक्निक। और इसमें गोल्डन हॉर्न बीस्ट अपने पूरे बॉडी को छोटा से बड़ा कर सकता है और अपने बॉडी के डेंसिटी को बढ़ा सकता है, जिससे कि इसके मसल्स, क्लॉज और हर एक चीज़ पावरफुल हो जाते हैं और ये और भी शार्प अटैक करने लगते हैं। और फर्स्ट स्टेज में उनकी पावर थ्री टाइम्स बढ़ जाती है, सेकेंड स्टेज में उनकी नाइन की फैक्टर हो जाती है और थर्ड में जितना चाहो उतना बड़ा और छोटा हो सकते हो। लेकिन अब ये नहीं कि तुम जितना चाहो उतना बड़ा हो सकते हो, इसके भी अपने एक लिमिट है कि तुम सिर्फ दस हज़ार टाइम्स बड़े हो सकते हो। मतलब कि तुम एक किलोमीटर के हो तो तुम दस हज़ार किलोमीटर के बन सकते हो। लेकिन अगर गोल्डन हॉर्न बीस्ट के मेमोरीज में देखा जाए तो अभी के हिसाब से कोई भी यहाँ तक नहीं पहुँच पाया है और इसकी थर्ड स्टेज बहुत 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 हार्ड है। और कई सारे बीस्ट है जो अपने फर्स्ट स्टेज को कंप्लीट कर लेते हैं, लेकिन सेकंड स्टेज के बीस्ट बहुत ज़्यादा मुश्किल और रेयर होते हैं। और हमें ये भी बताया जाता है कि डेटी ऑफ वर्ल्ड की वजह से गोल्डन हॉर्न बीस्ट अपने पावर को मल्टीप्लाई करके बढ़ा सकते हैं और इसमें अपनी टैलेंट जो और भी इन्हेंस हो जाती है। और अब बबाता लू फैंग से कहता है कि तुम्हारे पास तीन टैलेंट है, जिसमें से पहली आती है स्वेलो, दूसरी आती है इनहेंस और फिर तीसरी आती है क्लोनिंग, जिसमें तुम अपने बॉडी के क्लोन कर सकते हो। और बबाता बताता है कि जब गोल्डन हॉर्न बीस्ट उन बी सिक्स लेजर कैनन से जख्मी हुआ था तो उसने अपनी इनहेंस स्किल को यूज किया था, जिससे कि उसकी सारी स्टेटस बढ़ गई होती है थोड़े से टाइम के लिए। और यहाँ पे बबाता उन सब के बारे में लू फैंग को समझाता है कि डेटी ऑफ वर्ल्ड से तुम अपने स्पीड को मल्टीप्लाई करके बढ़ा सकते हो और एब्सोल्यूट स्पेस से तुम अपने डॉजिंग एबिलिटी को और भी बढ़ा सकते हो, और जैसे जैसे तुम इसको सीखते जाओगे तुम्हारी फ्लाइंग स्पीड भी और भी ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। अब ये सब सुनकर लू फैंग को सब क्लियर हो जाता है और यहाँ पे कई चीज़ें होती हैं जो लू फैंग को समझाता है बबाता। और यहाँ पे क्लोन के बारे में भी लू फैंग को बताता है कि, कि जब तुम यूनिवर्सल लेवल में जाओगे तो तुम अपने क्लोन बना सकते हो और फिर सेक्टर लॉर्ड में जाने के बाद अपने दो क्लोन बना सकते हो और सारे क्लोन अलग अलग ट्रेनिंग कर सकते हैं। और अगर गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बात की जाए तो वो अपने तीन क्लोन को बना सकते हैं। और यहाँ पे हमें एक आइस माउंटेन बीस्ट के बारे में बताया जाता है जो उन्हीं के रेयर स्पीसीज में से होता है, जो कि अपने ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक को यूज करके किसी का भी रूप धारण कर सकता है और इससे वो अपने आप को खतरों से बचा सकते हैं। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर लू फैंग इंसान कब बनने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।